हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, अगर आप भी dryshampoo यूज़ करते हैं तो देखिए सावधान हो जाइए। जी हाँ, Dove और Tresemme शैम्पू से कैंसर का खतरा, Unilever ने वापस मंगाए बहुत सारे प्रोडक्ट्स। क्या है पूरी खबर जानेंगे अपनी इस वीडियो में। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, Unilever जो ब्रिटिश कंपनी है लेकिन मल्टीनेशनल कंपनी है, पूरे विश्व में इसके प्रोडक्ट्स सेल किए जाते हैं। उसने रिकॉल किया है popular brands of aerosol dry shampoo including Dove after discovering that they were contaminated with a chemical called benzene that can cause cancer. देखिए, उन्होंने अपने काफ़ी popular brands थे जिसमें अगर हम बात करें Nexxus, Suave, Tresemme, Tigi, ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट थे जो उन्होंने बाजार से वापस मंगाए हैं। रीज़न क्या है कि उसमें एक ऐसा कह सकते हैं कि केमिकल पाया गया है जिससे कैंसर होता है। जी हाँ, contaminated with chemical called benzene, कि ये जो हमारे प्रोडक्ट्स थे, इनके प्रोडक्ट्स जो हैं कॉन्टामिनेटेड पाए गए हैं एक ऐसे प्रोडक्ट थे जो कैंसर प्रोड्यूस करता है, यानी benzene से। usfda की website से ये आपको पता लगा है। Universe, Unilever's recall pertains to products made prior to October 2021। देखिए, वो प्रोडक्ट्स जो अक्टूबर 2021 से पहले बनाए गए थे उनको मार्केट से वापस मंगाया गया है, क्योंकि उसमें ही लैब में इस तरह की शिकायत मिली थी। यहाँ पर the move once again raise questions about the safety of aerosols in personal care products. जो भी personal-care products हैं उनकी सेफ्टी के रिगार्डिंग फिर एक क्वेश्चन खड़ा हो जाता है, क्योंकि आपने कुछ दिन पहले सुना होगा कि Johnson and Johnson बेबी जो अपना पाउडर था उनका, वो उन्होंने पूरी तरह से बंद करने का फैसला लिया था, क्योंकि उसकी वजह से यहाँ पर कैंसर की चीज़ें काफ़ी बार नोट की गई थी। In the past year and a half a number of aerosol sunscreens have been pulled from shelves. बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट थे, सनस्क्रीन थे aerosols की, जिनको वापस मंगाया गया था। Johnson and Johnson's Neutrogena, Edgewell Personal Cares Company, Banana Boat and Beiersdorf AG's Corporations along with spray-on antiperspirants like Procter Gamble Company and Secret and Old Spice and Universe Suave. तो ये बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स थे जिनको पिछले एक डेढ़ साल में वापस किया गया था। The recall were set off by findings of benzene in such products. किसके द्वारा? Analytical lab जो Valisure based in New Haven, जो यहाँ पर आपका Connecticut में है। और ये कब से? 2021 से यहाँ पर इन्होंने काम शुरू किया था। This isn't the first time spray on dryshampoo has been identified as a problem. ये ऐसा पहली बार नहीं है वैसे। P&G tested its whole portfolio of aerosol products following Valisure's finding. जो Valisure की फाइंडिंग है उसके बाद P&G ने अपने जो सब प्रोडक्ट थे जिसमें एरोसोल होता था उन्होंने उन सब की जांच कराई। The company then recalled its Pantene and Herbal Essentials dryshampoo in December. तो उसने भी अपने जो पैंटीन और हर्बल शैम्पू थे उनको दिसंबर में मंगाया था मार्केट कंपनी से वापस, कह सकते हैं मार्केट से वापस रिकॉल किया गया था, साइटिंग benzene कॉन्टामिनेशन, इस benzene की वजह से ही। The problem with aerosol has largely appeared to be form from propellants used to spray the personal care products from the cans. तो देखिए मेन चीज़ क्या है यहाँ पर, मेन चीज़ यहाँ पर यही है कि अमाउंट ऑफ benzene जो इन कह सकते हैं कि प्रोडक्ट में पाया गया उसकी वजह से इनको रिकॉल किया जा रहा है। Though said it was recalling them out of an abundance of caution. हालांकि कंपनी का कहना है कि इनको सावधानी के रूप में, कॉशन के रूप में मंगाया जा रहा है। The FDA said daily exposure to benzene in the recalled products at the levels detected in testing would not be expected to cause adverse health consequences. तो उन कंपनी का कहना है कि जो FDA ने कहा है उसने कहा है कि अगर जितना अमाउंट में यहाँ पर ये प्रोडक्ट benzene पाया गया है उसकी वजह से कोई भी यहाँ पर एडवर्स हेल्थ इफेक्ट नहीं होने वाले हैं। Yet the agency also said exposure to benzene can result in leukemia and other blood cancers. Spray on personal care products like dry shampoos often contain propellants like propane and butane, which are the petroleum distilleries made by refining crude oils. देखिए जब क्रूड ऑयल को रिफाइन करते हैं तो उस टाइम पे बहुत सारे ऐसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं जो बन जाते हैं, जैसे उसमें मैथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इसके नाम आप जानते होंगे। Benzene is also contaminant of petroleum products. तो जो benzene है वो भी कॉन्टामिनेंट है ऑफ पेट्रोलियम प्रोडक्ट का। The FDA has confirmed propellants are a potential source of benzene contamination. तो देखिए यहाँ पर FDA ने कंफर्म किया है, माना है कि ये जो benzene कॉन्टामिनेशन है ये इसी की वजह से हो सकता है। While the FDA hasn't set benzene limits for cosmetics like dry shampoo, FDA ने कोई भी ऐसी लिमिट यहाँ पर नहीं रखी है कि भाई इतनी लिमिट में होना चाहिए, but it does say the product should have should not contain any poisonous और डेलिटेरियस सब्सटेंसेस। लेकिन यहाँ पर FDA का कहना है कि इन प्रोडक्ट्स में कोई भी इस टाइप का पॉइजनस और डेलिटेरियस सब्सटेंस नहीं होना चाहिए। तो देखिए इन सब चीज़ों को देखते हुए लास्ट टाइम आपने देखा कि Johnson एंड Johnson ने, उसके बाद पैंटीन और उसके बाद अब देखिए जो बहुत बड़ी नामी कंपनी है Unilever, उसने अपने Dove, Tresemme इतने बड़े-बड़े प्रोडक्ट को मार्केट से वापस मंगाया है। तो देखिए हमें सोचने की ज़रूरत है, ज़रूर है कि हम इन चीज़ों का इस्तेमाल कितना करें और किस लिमिट में करें।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।